तुबई में होने जारे T20 टूनामेंट के तीसरे संस्क्रण में यूरास सिंग जलवा भिखेड़ते नजर आ सकते हैं टूनामेंट के चेर्मेन साजी उल्क मुल्क का एक बयान सामने आया जिसमें वा यूरास के खेलने को लेकर काफी आश्वस दिख रहे हैं साजी का कहना है कि हम यहां सरफसेस्थ हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं जहीर खान पहले ही 67 भारतिये खिलाडियों के साथ साइन अब कर चुके हैं पिछले साल मुनाफ पटेल प्रवीन कुमार और प्रमीर तामबे भी खेल चुके हैं अब यूरास सिंग भी हैं हम इसकी 2-3 दिन में घोशना करनी की उमीद है मुल्क ने कहा कि हम उसके साथ बाचीट के अंतिम चरण में हैं बता दे कि 15-24 नॉमबर तक T20 लीग का यहां 2019 संस्क्रण उनका तीसरे सीजन होगा इस सीजन को बहतर बनाने के लिए चेयर मैन मुल्क आश्वस्त है कि बड़े खिलाडियो की आमद में ये टूनामेंट दुनिया भर के क्रिकेटर को अपनी और खीचेगा चेयर मैन मुल्क ने कहा किसी भी देश के सैलानियों के लिए T20 टूनामेंट 20 से 30 तक समय लेता है जबकि हमारी कोशिश है कि T20 टूनामेंट को जल से जल रोचक तरीके से खतम किया जाए हमा अगर आप ये वीडियो फेस्बूक पर देख रहें तो हमारे फेस्बूक पेच को लाइक करें अगर आप ये वीडियो योट्यूब क्रिकेट केसरी पर देख रहें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें अमन यादो बंजाब केसरी दिल्ली झाल झाल